Hello everyone, welcome to Khushikidiniya. Khushi की दुनिया में आपका बहुत बहुत स्वागत है।
कभी कभी ऐसा लगता है ना यार कि हम लोगों का दिमाग पढ़ पाते तो कितना अच्छा होता, ज़िंदगी कितनी आसान हो जाती है ना। लेकिन अगर हमको पता चले कि ऐसा होना वाकई में मुमकिन है तो आप यकीन करेंगे? एक्चुअली लोग कई तरीके से आपको अब बता सकते हैं अपने बारे में, जैसे कि उनकी बॉडी लैंग्वेज, उनका ड्रेसिंग सेंस, उनकी आदतें और उनका ड्रेसेस और उनका मेकअप और उनका बिहेवियर आपको उनके बारे में काफ़ी कुछ बता सकता है। तो आज की ये समरी हमको बताएगी कि उनके उन साइन को कैसे हमें पढ़ना चाहिए ताकि हम उनके साथ में एक मीनिंगफुल रिलेशनशिप बना पाए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की समरी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की summary. How to analyse people, proven techniques to analyse people inside and read anyone like a book. तो इस समरी की बात करें तो आपको लगता है कि लोग बड़ी ही आसानी से आपको बुद्धू बना सकते हैं, तो क्या सामने वाले के असली इरादे को समझने में आपकी प्रॉब्लम होती है? क्या आप बड़ी ही जल्दी दूसरों की बातों में आ जाते हैं? अगर ऐसा है तो हमको, हम आपको बता देते हैं कि लोग इतने भी मिस्टीरियस नहीं हैं जितना आप समझते हैं, आपको लगता है। असल में लोगों के असली इरादे आ, उनके सामने आ ही जाते हैं, बस आपको उनके हाव भाव पे गौर करने की ज़रूरत है। इस समरी में हम लोगों की बॉडी लैंग्वेज समझने का तरीका सीखेंगे, यानी कि किसी के बॉडी मूवमेंट को देख करके पता लगाना कि उसके माइंड में चल क्या रहा है। लोग जाने अनजाने में अप-, यानी कि अपनी सबकॉन्शियसली अपने बॉडी मूवमेंट के जरिए अपने असलियत को जाहिर कर ही देते हैं। वो कहते हैं ना कि इंसान का चेहरा उसके दिल का सारा हाल बता देता है। इसीलिए अगर आप किसी के चेहरे की तरफ गौर से देखते हैं और उसके हाव भाव को समझने की कोशिश करते हैं तो आप बड़ी ही आसानी से उनके फीलिंग्स को, उनके इरादों को समझ सकते हैं। आप उन पांच फीचर्स के बारे में सीखेंगे जो किसी की पर्सनालिटी को समझने के लिए यूज़ किए जाते हैं। आप किसी के ड्रेसिंग सेंस और उनके बात करने के तरीके से उसके बारे में काफ़ी कुछ जान सकते हैं। लोगों के इंटरेस्ट, हैबिट्स या वो किस टाइप के म्यूजिक को सुनना पसंद करते हैं और या फिर किस टाइप के वो किस तरीके लोगों से वो दोस्ती करते हैं, ये भी काफ़ी हिंट देता है। आप ये भी सीखेंगे कि दो तरह मेल अडल्ट रिलेशनशिप होते हैं, वर्क प्लेस पे, वर्क प्लेस रिलेशनशिप और रोमांटिक रिलेशनशिप। कई बार अपने को वर्कर और रोमांटिक पार्टनर को समझना बहुत ज़रूरी होता है, लेकिन ये समरी हमको उन्हें एनालाइज करने और उनके साथ में बेटर तरीके से इंटरेक्ट यानी कि बातचीत करने में हेल्प करेगी। अच्छे कम्युनिकेटर दुनिया के सबसे सक्सेसफुल लोगों में से होते हैं। अच्छा कम्युनिकेटर उन लोगों को समझता है जिनके साथ में उनका इंटरेक्शन होता है। अपने लोगों के साथ में हाई लेवल का अंडरस्टैंडिंग आपको खुशहाल और फुलफिलिंग लाइफ जीने के लिए हेल्प करेगा। और इस लेवल तक पहुंचने के लिए हमको ये जानना ज़रूरी है कि लोगों को एनालाइज कैसे किया जाए। तो चलिए इस जर्नी को स्टार्ट करते हैं और सबसे पहले समझते हैं using our bodies to communicate. मतलब ये कि हम अक्सर बात करते टाइम में अपनी बॉडी लैंग्वेज बहुत ज़्यादा यूज़ करते हैं।
बॉडी लैंग्वेज थम्सअप जैसा कोई सिग्नल नहीं है, बल्कि ऐसी चीज़ें जिस पर गौर करने की ज़रूरत पड़ती है, यानी कि फेसले फेशियल एक्सप्रेशन या फिर पोस्चर। कम्युनिकेशन के जो सिंप्लिसिटी, जो ओवर यानी कि थिंकर होता है, जो कि हम बॉडी लैंग्वेज के हेल्प से करते हैं। तो अब बात अगर लोगों को एनालाइज करने की हो तो बॉडी लैंग्वेज समझना बहुत इंपॉर्टेंट स्किल है, जो हमारे लिए काफ़ी फ़ायदेमंद साबित होगा। खासकर जब हम किसी से पहली बार मिल रहे होंगे तो उनकी बॉडी लैंग्वेज हमको बता सकती है कि वो भरोसे के लायक है या नहीं। जिन्हें हम पहले से जानते हैं उनकी बॉडी लैंग्वेज से भी हमको काफ़ी कुछ पता चल सकता है कि वो क्या सोच रहे हैं या फिर क्या फील कर रहे हैं। ये जैसे कि अगर आपका कोई दोस्त नर्वस है तो आप उसकी बॉडी लैंग्वेज ऑब्जर्व करके इस बात का पता लगा सकते हैं, चाहे वो आपसे अपनी प्रॉब्लम शेयर करे या ना करे, पर आप उनको हेल्प ऑफर कर सकते हैं। तो जब भी हम किसी से कम्युनिकेट करते हैं तो हमारे बॉडी के कई पार्ट इसमें शामिल होते हैं। इनमें से सबसे इजी है अपर बॉडी, यानी कि शरीर के ऊपरी हिस्से को समझना। हमारे अपर बॉडी में सारे जो इम्पोर्टेंट ऑर्गन्स होते हैं, जैसे कि हार्ट और लंग्स, हमारे अपर बॉडी को जिस तरीके से बिहेव करती है, जैसे कि ये ऑर्गन सुरक्षित रहे। खासकर डेटिंग करते टाइम पे अपर बॉडी ऑर्गेनाइजेशन बहुत यूजफुल होता है। अगर आपके डेट ने अपना चेस्ट आपकी तरफ किया हुआ होता है, यानी कि वो सेफ फील कर रही है और उसे आप पे भरोसा है। चेस्ट को दूसरी तरफ करना यानी कि डिस्कम्फर्ट फील होना, यानी कि सामने वाला खुद को और अपने दिल को आपसे छुपाने की कोशिश कर रहा है। नेक्स्ट बॉडी पार्ट आता है हैंड्स, यानी कि हाथ। लोग अक्सर बात करते टाइम पे अपने हाथों का बहुत इस्तेमाल करते हैं। जो लोग ज़्यादा हैंड जेस्चर यानी कि अपने हाथों को यूज़ करते हैं वो कॉन्फिडेंट और एनर्जेटिक होते हैं। हालांकि ये सिर्फ हैंड जेस्चर के बेसिस पर आप किसी को पूरी तरीके से नहीं समझ पाते हैं, इसके लिए आपको बहुत ही ध्यान से एनालाइज करना पड़ेगा। एनर्जेटिक लोग नए या अनजान प्लेस पे low energy hand gesture use करते हैं, इसीलिए हैंड जेस्चर को हमेशा बाकी बॉडी के दूसरे पार्ट के साथ कंबाइन करके देखना पड़ेगा। और हमारे हाथ वैसे हिलाते डुलाते रहने के जरिए काफ़ी कुछ ही साफ साफ कम्युनिकेट करता है। और ऐसा तब होता है जब कोई पर्सन बेचैनी से हाथ और बाजुओं को हिलाते रहता है। बार बार चेहरे पे हाथ फिराना, टेबल पे उंगलियां बजाना, ये सब जिससे पता चलता है कि सामने वाला अनकंफर्टेबल है या फिर नर्वस है या फिर बोर हो रहा है। इससे हमको पैरों से भी काफ़ी कुछ पता चल सकता है। असल में बॉडी लैंग्वेज सब कुछ ऑब्जर्व करते टाइम पे इन बॉडी पार्ट्स पे हमारा ध्यान कम ही जाता है। लोग खुद को कंट्रोल करने के लिए हाथों और चेहरे का इस्तेमाल तो कर ही लेते हैं, पर पैरों को भूल जाते हैं। इसीलिए पैर अक्सर सच्चाई बयान कर देता है। तो किसी को ऑब्जर्व करते टाइम उनके पैरों पर भी ध्यान दीजिए, उनके पैर कहाँ पे हैं, कहाँ पे पॉइंट कर रहे हैं। अगर आपकी तरफ पॉइंट कर रहे हैं तो ये मान लीजिए कि उनको आपका साथ पसंद है, लेकिन अगर उनका पाँव आपकी तरफ पॉइंटेड नहीं है, यानी कि वो आपके साथ कंफर्टेबल नहीं है। इसका सीधा सीधा असर मतलब है कि सामने वाला जल्द से जल्द आपसे पीछा छुड़ाना चाहता है। तो पैरों के पोजीशन कॉन्फिडेंट के बारे में बताते हैं। पैरों को एकदम चिपका के बैठने का मतलब है कि आप इनसिक्योर और नर्वस फील कर रहे हैं। कुछ लोगों को पैरों को फैला करके ज़्यादा जगह घेर करके बैठने की आदत होती है। ऐसे लोग ऑथोरेटिव और कॉन्फिडेंट नेचर के होते हैं। हालांकि ये ऑब्जर्वेशन हमेशा हंड्रेड परसेंट एक्यूरेट नहीं होती है, क्योंकि कई लड़कियां स्कर्ट और ड्रेसेस में पैरों को चिपका करके बैठती है, तो इसका ये मतलब नहीं, नहीं कि वो इनसिक्योर है। हमारे बॉडी का सबसे इनसेंसिटिव पार्ट होता है, यानी कि हमारा फेस और चेहरा, जो फेस फेशियल एक्सप्रेशन यानी कि चेहरे के हाव भाव एनालाइज करके हम लोगों के बारे में काफ़ी कुछ बता सकते हैं। चेहरे के तीन फीचर्स हमें लोगों के फीलिंग के बारे में बता सकती है। ये है आईब्रोज यानी कि भौं है, आंखें और मुंह। आईब्रोज कभी झूठ नहीं बोलती। आमतौर पर लोग अपनी इमोशंस छिपाने के लिए अपने आईब्रोज को नीचे कर लेते हैं। नीचे आईब्रोज करने का मतलब है कभी-कभी गहरा कंसंट्रेशन भी होता है। तो इंसान के चेहरे पर सबसे ज़्यादा एक्सप्रेसिव तब होती है जो उनकी आंखें होती है। लोग आपस में बातें करते टाइम एक दूसरे की आंखों में देखते हैं। कहते हैं कि आंखें दिल का आईना होती है। अगर कोई हमें सौ फीट की दूरी से भी देख रहा हो तो हमें पता लग सकता है। अक्सर झूठ बोलने वाले लोग आंखें चुरा करके बातें करते हैं, तो लेकिन इसे ये धोखा मत खाना, क्योंकि प्रोफेशनल लोग सीधा आंखों में देख करके बातें करते हैं। कई बार एग्रेसिव आई कांटेक्ट भी दिखाई देता है कि सामने वाला झूठ बोलता है। वैसे खुशी एक ऐसा इमोशन है जिसका पता आंखों से चल जाता है। एक सच्ची स्माइल आपके आंखों के आसपास के मसल को टाइट कर देता है, जिससे आंखों के कोनों में रिंकल्स यानी कि सलवटें आ जाती है। लेकिन कोई भी फेक स्माइल दे सकता है और दिखा सकता है कि जैसे वो बहुत हैप्पी है, लेकिन उनके आंखों के कोनों में आपको रिंकल्स यानी कि सलवटें नहीं दिखाई देंगे। चेहरे का दूसरा इंपॉर्टेंट पार्ट है मुंह। लोग लिप्स और जॉ का यूज करके कई सारी चीज़ें कम्युनिकेट कर देते हैं। दांत पीसने का मतलब है कि डिस्कम्फर्ट और एंजाइटी। सामने वाला होठों को बाइट कर रहा होता है तो समझ जाइए कि वो गहरी सोच में डूबा हुआ है, और एक साइन हो सकता है कि वो चुप रहने की कोशिश कर रहा हो। बंद होठ और जॉ यानी कि जबड़ों को बीचना गुस्से का साइन होता है, वो जिससे गहरी सोच और का फर्क जो होता है वो आंखों से दिखाई दे जाता है। गुस्से में लोगों की आंखें छोटी हो जाती है और उनके आईब्रोज के बीच में गैप कम हो जाता है। वैसे आमतौर पे इन तीनों पार्ट के कॉम्बिनेशन से इमोशन एक्सप्रेस किए जा सकते हैं। अब उदासी का ही एग्जांपल ले लीजिए। उदासी या दुख एक ऐसा इमोशन है जिसे छुपाना बहुत मुश्किल होता है। जब लोग उदास होते हैं तो उनके मुंह लटक जाते हैं, आईब्रोज के अंदर के पार्ट एक साथ आकर के ऊपर की तरफ हो जाते हैं। और एक एग्जाम्पल है डर। डर में इंसान की भौहें ऊपर की तरफ उठ जाती है, इसमें रिंकल्स दिखाई देने लगते हैं, नीचे के परत भी ऊपर की तरफ उठ जाते हैं। कई बार तो ऊपर की पलक भी ऊपर उठ जाती है, जिससे आंखों का सफेद हिस्सा दिखाई देने लगता है। डर के मारे इंसान का मुंह भी थोड़ा सा खुल जाता है। वैसे सारे साइंस, कल्चरल और सोशल स्टैंडर्ड से भी अफेक्ट हो सकते हैं, जैसे कि फिनलैंड में आई कांटेक्ट एक नॉर्मल जेस्चर है, जबकि जापान में इसे एक साइन समझा जाता है। हालाँकि तीनों फैक्टर कल्चर से ज़्यादा अफेक्टेड नहीं होते हैं। नीचे बताए हुए तीनों फैक्टर्स हमारे सामने वो जानकारियाँ देते रहेंगे। पहला साइन है क्रॉस्ड आर्म्स, यानी कि हाथों को बांधना। इस पोजीशन को देखते ही आप समझ सकते जाइए कि सामने वाला डिसकंफर्टेबल फील कर रहा है। हाथ बांधने का सीधा सा मतलब है कि इंसान खुद को प्रोटेक्ट कर रहा है। दूसरा साइन है मिररिंग। ये तब होता है जब कोई दूसरे इंसान के एक्शन को कॉपी करता है। ये एक तरह से सामने वाले के इंसान को इंट्रोवर्ट और कनेक्शन दिखाता है। ज़्यादातर रोमांटिक पार्टनर्स में ऐसी बॉडी लैंग्वेज देखी जाती है। तीसरा फैक्टर होता है कैरेज, यानी कि लोग अपना पोस्चर कैसे होल्ड करते हैं। इससे हम एनालाइज कर सकते हैं कि सामने वाले के अंदर कितना कॉन्फिडेंट है। जैसे कि वॉकिंग और सिटिंग का एग्जाम्पल ले ले लीजिए। अब मान लीजिए कोई आपके सामने में बैठा हुआ है एकदम सीधे पोस्चर में, उसकी चेस्ट बाहर की तरफ और चिन ऊपर की तरफ है। चलते समय उनके कदम एकदम कॉन्फिडेंट के साथ में ज़मीन में पड़ते हैं। ऐसे लोग भरोसेमंद और होते हैं जो कि झुके हुए कंधे और ढीला ढाला पोस्चर दिखाता है कि इंसान के अंदर कॉन्फिडेंट की बहुत कमी है। इस टाइप के लोग इनसिक्योर होते हैं और चलते वक्त ऐसा लगता है कि जैसे वो अपने पैरों को घसीट रहे हो। तो लोग अक्सर ये पोस्चर देते हैं। स्टडीज दिखाती है कि कॉन्फिडेंट को पोस्चर को फेक करना स्ट्रेस हार्मोन को को बढ़ाता है, यानी कि जैसे कि उनके अंदर कोई टेस्टिनिमल हार्मोन को बढ़ाता है जो कि इंसान के अंदर असली असली कॉन्फिडेंट लाता है। इसी को एनालाइज कर, करते समय ऑब्जर्व करिए कि उनकी पूरी बॉडी आपको क्या मैसेज दे रही है। इससे आपको एकदम एक्यूरेट रिजल्ट मिलेगा। आप इसे और एक एग्जांपल से समझ सकते हैं। जैसे ट्राई करिए, मान लीजिए कि आप एक पार्टी अटेंड करें, आपको एक आदमी मिलता है मार्क। मार्क आई कांटेक्ट रखते हुए आपसे बातें करता है और उसके पैरों के बीच में भी काफ़ी ज़्यादा गैप है। उसने अपने हाथों को क्रॉस कर रखा है, लेकिन वो लगातार मुस्कुराते हुए बातें कर रहा है और उसके आंखों के कोनों में रिंकल्स नजर नहीं आ रहे हैं। आप देखते हो कि मार्क के आईब्रोज बीच बीच में ऊपर की तरफ उठ रहे हैं और उसमें सिकंद भी आ रही है। कभी वो आंखें चौड़ी कर लेता है और कभी होठों को सिकोड़ लेता है। वो औरों से एक दूरी बनाते हुए बातें करता है। तो मार्क के इस बिहेवियर से आप क्या समझ पा रहे हो, बताओ भला, वो क्या फील कर रहा है, बताओ बताओ। तो आपको वो किस तरीके का इंसान लगा? तो इसका जवाब ये है कि मार्क असल में अपनी फीलिंग्स को छुपाने की कोशिश कर रहा है। उसकी आंखों से ये साफ साफ पता चल रहा है कि वो इतना नर्वस और अनकॉन्फिडेंट है। हालांकि उसके बाकी बॉडी पोस्चर्स कुछ और बता रहे हैं, बताने की कोशिश कर रहा है वो। वो बात करते टाइम स्माइल करता है और बैठ खड़े होते टाइम वो पैरों को खोल करके खड़ा है ताकि वो कॉन्फिडेंट दिख सके।
आगे बढ़ते हैं, समझते हैं आउटपुट पर्सनैलिटी कैरेक्टराइजेशन एस्पेक्ट, यानी कि किसी का बिहेवियर देख करके तुरंत उसके बारे में कोई राय काम कायम करना या फिर एनालाइज कर लेना, ये सही बात नहीं है। इसका मतलब तो ये हुआ कि आप उनके उनको जज कर रहे हैं। याद रहे कि जो साइन आपको देखे, आपने देखे हो, उनके क्वालिटीज़ के बारे में सिर्फ हिट हिंट दे रहे होंगे। कई बार क्या होता है कि जो उनको जो उनका जो बिहेवियर होता है एकदम अलग होता है। वो वो कैसे होता है? वो होता है कुछ और है, दिखाते कुछ और है। इसीलिए हमेशा ऑब्जर्व करें कि किसी को देखते ही कोई राय मत बना लेना। लोगों को एनालाइज करने के लिए उनके बॉडी लैंग्वेज के अलावा पांच फीचर्स और है कि वो आप जिन आप उनका पर्सनालिटी के बता के बारे में बता सकते हो। पहले तो ये कि वो जो यूज करते हैं कपड़े, ड्रेसिंग सेंस और फैशन फैशन स्टाइल को ऑब्जर्व करना हमेशा ज़्यादा भरोसेमंद नहीं होता है। आमतौर पर वेल ड्रेस लोगों में हाई लेवल का कॉन्फिडेंस नज़र आता है। जो लोग ढीले ढाले और पुराने कपड़े पहनते हैं उनमें सेल्फ स्टीम की कमी पाई जाती है। हालांकि इसका ऑपोजिट भी हो सकता है। जैसे एग्जांपल के लिए रेचल और कायरन को ही ले लीजिए, दोनों एक लॉ फर्म में कलीग्स है। रेचल हमेशा वेल ड्रेस पहनती है, उसे टाइट फिटिंग के और हमेशा वेल ड्रेस्ड होकर के रहना पसंद होता है। और वैसे ही जबकि कायरा ढीले ढाले पुराने सूट ही पहनती है। कई बार तो वो ऑफिस में बिना कपड़े प्रॉपर कपड़े के ही आ जाती है। हालांकि कायरे में कॉन्फिडेंट और एग्रेसिव लॉयर है, लेकिन कपड़ों के मामले में उसकी चॉइस बहुत ख़राब है, क्योंकि वो परवाह नहीं करता कि लोग उसके बारे में क्या सोच रहे हैं। वहीं दूसरी तरफ रेचल इनसिक्योर फील करती है, उसके अंदर सेल्फ स्टीम की कमी है। वो वेल ड्रेस इसलिए रहती है क्योंकि उसे लगता है कि लॉयर की इमेज स्ट्रांग होनी चाहिए। लोगों के बात करने का तरीका भी उनके कॉन्फिडेंट को बताता है। कॉन्फिडेंट और कॉम्पिटेबल लोग खास तरीके से बातें करते हैं, वो मीडियम वॉल्यूम में आराम से बात करते हैं। जो लोग तेज या जल्दी जल्दी बोलते हैं या खाते ये वो अनकंफर्टेबल या चिंतित है। तीसरा फीचर्स है लोगों की हैबिट और इंटरेस्ट, यानी कि इंसान की हैबिट से उनका असली नेचर पता चल जाता है। क्या आप किसी को जानते हैं जो सोशल वर्क बहुत अच्छा ज़्यादा करते हैं? ऐसे लोग बड़े दिल वाले और हमदर्द स्वभाव के होते हैं। पालतू जानवर पालने वाले लोग भी आमतौर पर काफ़ी काइंड और केयरिंग नेचर के होते हैं। जो लोग स्ट्रिक्ट शेड्यूल फॉलो करते हैं वो कंट्रोल फ्रीक होते हैं। और एक और आदत है जो हमको गौर करनी चाहिए, वो है सोशल मीडिया प्रेजेंस। लोग अक्सर अपने ओपिनियन को ऑनलाइन पोस्ट करते हैं, लेकिन जो लोग सोशल मीडिया ज़्यादा यूज करते हैं उनके अंदर आमतौर पर सेल्फ कॉन्फिडेंस की कमी होती है। ऐसे लोग ह्यूमन कांटेक्ट के लिए डेस्परेट होते हैं। लास्ट के दो फीचर्स है कि वो किस तरीके का म्यूजिक सुनते हैं और किस तरीके के लोग उनके दोस्त होते हैं। जैसे कि हैरी वार्ड यूनिवर्सिटी के छत्तीस हज़ार लोग शामिल थे। रिसर्चर्स ये पता करने की कोशिश कर रहे थे कि लोगों की पर्सनैलिटी और उनके म्यूजिक के टेस्ट के बीच में क्या क्या रोल है। उन्हें पता चला कि रॉक और रैप म्यूजिक को एग्रेशन से साथ जोड़ करके देखने पे देखना एक गलत फहमी है। रॉक और हैवी मेटल पसंद करने वाले लोग काफ़ी इंट्रोवर्ट होते हैं, वो लोग बहुत जेंटल और क्रिएटिव भी होते हैं। रैप और हिप हॉप सुनने वाले लोग एक एक्स्ट्रोवर्ट लोग होते हैं और इनका सेल्फ स्टीम लेवल भी काफ़ी हाई पाया गया है। पॉप म्यूजिक पसंद वाले लोग ज़्यादातर बाकियों से ज़्यादा ईमानदार और एक्सट्रोवर्ट नेचर के होते हैं। हालांकि इनके अंदर क्रिएटिव जो क्वालिटी होती है वो कम था। जो क्लासिकल म्यूजिक सुनने वाले इमोशनली काफ़ी स्टेबल माइंड के होते हैं।
इसके अलावा आप लोगों के दोस्तों से भी उनके बारे में काफ़ी कुछ समझ सकते हैं। लोगों के फ्रेंड्स बनाने के कई रीज़न हो सकते हैं। इनमें से एक कारण है जैसे कि अल्ट्रुइज्म, यानी कि लोगों को जो नेचर और क्वालिटी पसंद है वो वैसे ही लोगों से दोस्ती करना पसंद करते हैं। अब नाओमी और जेनिफर का एग्जाम्पल ले लेते हैं। जेनिफर नाओमी की बेस्ट फ्रेंड है। नाओमी के बाकी दोस्तों के कंपेयर में जेनिफर ज़्यादा दयालु और बड़े दिल की है, यानी इसका मतलब ये है कि नाओमी में दया और उदारता को काफ़ी वैल्यू देती है। लोग अपने जैसे लोगों को ही दोस्त बनाना काफ़ी पसंद करते हैं। क्लोज फ्रेंड्स अक्सर सेम हॉबीज़ को, सेम इंटरेस्ट को शेयर करते हैं। लोग उन्हीं के साथ कंफर्टेबल फील करते हैं अक्सर जिनके ओपिनियन एक दूसरे से मिलते जुलते होते हैं। इसका मतलब ये है कि दोस्त आपस में सेम वैल्यूज़ और मॉरल्स को शेयर करते हैं। और इसी के साथ अब आगे समझते हैं evaluating individuals in the work place. तो लगभग हम लोग अपने जॉब, अपने टाइम का, लाइफ का थर्टी परसेंट से भी ज़्यादा टाइम वर्क प्लेस पे गुजारते हैं। इसीलिए अक्सर हम अपने कलीग्स के साथ में गहरा रिश्ता डेवलप कर लेते हैं। एक तरीके से कहें तो हमारे सेकंड फैमिली बन जाते हैं। इसीलिए हमें ज़रूरी हो जाता है कि हमें अपने कलीग्स के बारे में अच्छे से पता हो। तो पहला इंसान जिसे हमको समझना है वो है हमारा बॉस। अपनी बॉस के हैबिट्स को समझना उनके साथ में अच्छा रिलेशन मेंटेन करने में हेल्प करेगा। इससे हम और भी ज़्यादा इफेक्टिव और बेहतर माहौल में काम कर पाएंगे। और ये मौका हमको इंटरव्यू के दौरान मिल सकता है जब आप अपने बॉस को अच्छे से एनालाइज कर सकते हैं। आप तभी डिसाइड कर सकते हैं कि आपको उनके साथ में काम करना है या नहीं। आप इसे कुछ अच्छे से सवाल जवाब भी कर सकते हैं इसको और अच्छे से समझने के लिए। अगर इंटरव्यूअर अच्छी तरीके से तैयार है तो इसका मतलब ये है कि आपका बॉस काफ़ी ऑर्गेनाइज्ड टाइप का पर्सन है, यानी कि वो हर काम को एफिशिएंटली पूरा करने में ज़्यादा फोकस करेगा। हालांकि ऐसे बॉस ज़्यादा हेल्पफुल टाइप के नहीं होते हैं, बल्कि डेडलाइन को लेकर के काफ़ी स्ट्रिक्ट रहते हैं। क्रिस्टन एक नई जॉब के लिए अप्लाई करी तो उसका उसके टीम लीडर जॉन के साथ में इंटरव्यू हुआ। इंटरव्यू लेते टाइम में जॉन बड़े ही ध्यान से क्रिस्टल के जवाब सुन रहा था। जब क्रिस्टल ने उसे कुछ सवाल किए तो जॉन ने काफ़ी सीरियसली जवाब दिए। जॉन ने जल्दबाजी में कुछ नहीं कहा, बल्कि एक एक सवाल का का जवाब काफ़ी सोच समझ करके दिया। तो जो बॉस इस तरीके से बिहेव करते हैं, अपने जूनियर्स के साथ में काफ़ी इन्वॉल्व रहते हैं, तो इसका मतलब ये है कि ये लोग अपनी टीम के साथ में मिलजुल करके काम करने में यकीन रखते हैं। जब जॉन अपने टीम के बारे में कहता है, बताता है कि उसके टीम मेंबर्स बिल्कुल उसको सबकी एबिलिटीज़ के बारे में पता रहता है। इन सब बातों से क्रिस्टन को यकीन होता है कि इस जॉब में जॉन के अंदर काम करने से कोई काम प्रॉब्लम नहीं होगी। उसके अंडर में काम करने से वो हमेशा उसके प्रति रेस्पेक्टफुल रहेगा और उसके काम को अप्रिशिएट करेगा। तो जिस तरीके से एक बॉस अपने टीम के बारे में बात करता है उसे साफ साफ पता चलता है कि वो किस तरीके का इंसान है। लेकिन कुछ बॉस, कोई बॉस अगर अपनी टीम को लेकर के नेगेटिव बोले तो उसका मतलब है कि उसका कैरेक्टर बुरा है।
ऐसे बॉस के साथ में कोई भी काम करना पसंद नहीं करेगा। जब आपको कोई जॉब मिलती है तो आपको अपने बॉस की उम्मीदों पर खरा उतरना होता है, इसीलिए आपको ये पता करना होगा कि आपके बॉस को क्या मोटिवेट करता है, पावर, एफिलिएशन या अचीवमेंट। तो पावर से एफिशिएट होने वाले बॉस को कंट्रोल में रखना पसंद करते हैं सबको, वो हर काम अपनी ही शर्तों पर करवाना पसंद करते हैं। ऐसे बॉस को खुश करने के लिए आपको एग्जैक्टली वही करना होगा जो वो चाहते हैं। जो बॉस एफिलिएशन से मोटिवेट होते हैं उन वो रिलेशनशिप पे ज़्यादा फोकस करते हैं, वो डेलीगेट जो एम्प्लॉयज़ के बजाय उनको रिवॉर्ड देना पसंद करते हैं जो उनके डिसीजन पे हाँ पे हाँ मिलाए। यानी कि आपकी जॉब इस बात पे डिपेंड करती है कि आप अपने बॉस पे हाँ पे हाँ मिलाएं और ऐसे बॉस के साथ में काम करने के लिए हाई इमोशनल इंटेलिजेंस ही होना चाहिए। और अचीवमेंट पसंद करने वाले बॉस बेहद कॉम्पिटिटिव होते हैं, उनको किसी भी कीमत पे हारना पसंद नहीं होता है। इस टाइप के बॉस आपके हर काम पे दखल देंगे और इनको तुरंत अगर जानकारी ना मिले तो ये काफ़ी चिढ़ जाएंगे। तो अपने बॉस के बाद में अब बारी आती है अपने को वर्कर को एनालाइज करना। ये वो लोग हैं जिनके साथ में आपका रोज़ उठना बैठना होता है, इसीलिए अपना काम ठीक से करने के लिए उन और एक स्ट्रेस फ्री माहौल में काम करने के लिए आपको उनके साथ में अच्छा रिलेशनशिप बना के चलना होगा। पहला स्टेप्स आता है कि ये पता करना कि आपके कलीग्स आपको पॉजिटिव तरीके से देखते हैं या नहीं। आपके ऑफिस में जाते ही क्या वो आपको देख करके स्माइल करते हैं, हेलो बोलते हैं क्या? अगर ऐसा है तो वो आपकी रेस्पेक्ट भी करते हैं और आपको लाइक भी करते हैं। आप इस ऑर्गेनाइजेशन में रहते हुए ज़रूर से सक्सेसफुल होंगे। अगर वर्क प्लेस में आपको पूछता नहीं है कोई तो ये आपके लिए प्रॉब्लम है। इसका मतलब ये है कि आपके को वर्कर्स आपको रिस्पेक्ट नहीं करते हैं। आप अपना बिहेवियर चेक करिए और पता लगाइए कि क्या रीज़न है कि लो, लोग आपको पसंद नहीं करते हैं। शायद आपका एटीट्यूड कुछ ज़्यादा ही नेगेटिव है या फिर शायद आप बहुत ही बोलते हैं। अगर आपने अपनी बुरी आदतों को चेंज नहीं किया तो तो आप कभी भी सक्सेसफुल नहीं हो पाओगे। कई बार ये पहचानना मुश्किल होता है कि आपको वर्क प्लेस में नज़रअंदाज किया जाता है। वो इसीलिए क्योंकि वर्क प्लेस के रिलेशन पर्सनल या प्रोफेशनल हो सकते हैं, लेकिन प्रोफेशनल होने का ये मतलब नहीं है कि आपको इग्नोर किया जाए। तो जो अगर आपके कलीग्स आपको जोक शेयर करते हैं या फिर आपको पार्टी के लिए इनवाइट करते हैं, अगर जवाब ना है तो वो इसका मतलब ये है कि वो आपको पसंद नहीं करते हैं। अक्सर ऑफिस में ग्रुप बन जाते हैं, एक ग्रुप के लोगों के इंटरेस्ट भी सेम होते हैं। ये ग्रुप वर्क प्लेसेस में गलत चीज़ों को रोकने में काम आते हैं। हालांकि इसका नुकसान भी है, कई बार ये ग्रुप के लोग बाकी लोग एम्प्लॉयज़ को बुलिंग करना स्टार्ट कर देते हैं। तो वर्क प्लेस में हमें किस तरीके से लोगों को पहचानना है, ऑब्जर्व करना है, ये जानने के बाद अब हम जानते हैं असेसिंग रोमांटिक लिंक्स। यानी कि हम सबकी लाइफ में कभी ना कभी रोमांटिक पार्टनर जरूर आते हैं, इसीलिए अपने लिए राइट पार्टनर ढूंढना बहुत ज़रूरी हो जाता है, वरना ज़िंदगी भर हमें उसका खामियाजा उठाना पड़ सकता है। तो हमारे पार्टनर को कैसे हम पता करें कि एनालाइज करके हम पता कर सकते हैं कि वो हमारे लिए सही पार्टनर साबित होंगे या फिर नहीं।
तो रोमांस के शुरुआती दिनों में क्या होता है कि बड़े ही एक्साइटिंग लगते हैं। उस टाइम हमें शायद अपने पार्टनर की कमियाँ नजर ना आए क्योंकि हमारा सारा ध्यान उनके प्रति अपने फीलिंग्स पर होता है। लेकिन यही शुरुआती दिन उन्हें जानने और समझने के लिए बेस्ट होते हैं। आपकी शुरुआत डेट आपको काफ़ी इन्फॉर्मेशन दे सकती है। डेट के बाद खुद से सवाल पूछिए कि अपने पार्टनर के साथ में बातें करना आपके लिए कितना ईजी था। अगर सारा समय आप बोलते रहे तो शायद ये आपका राइट पार्टनर नहीं है। उनकी बॉडी लैंग्वेज कैसी थी, वो आपकी तरफ देख करके बातें कर रही थी या फिर कहीं और देख रहे थे। अगर आपके डेट की बॉडी आपकी तरफ थी, इसका मतलब ये कि वो आपको पसंद करते हैं। एक अच्छे फर्स्ट डेट के बाद आप अपने पार्टनर का कैरेक्टर इवेल्युएट कर सकते हैं। एक या दो रात किसी के साथ में एंजॉय करना बड़ा अच्छा लगता है, लेकिन कुछ लोगों में पेशेंस की कमी होती है और वो लंबे समय तक रिश्ते निभाने की बात को समझ ही नहीं पाते हैं। आपका पार्टनर का दूसरों की ट्रीट करने के तरीका बता देगा कि वो फ्यूचर में कैसे ट्रीट करेंगे। जैसे कि वो अपने दोस्त या फैमिली को इंपॉर्टेंस देते तो आपको भी उतनी ही इंपॉर्टेंट देंगे। अपने से नीचे पोजीशन वालों को आपका पार्टनर कैसे ट्रीट करता है, गौर कीजिए कि रेस्टोरेंट के साथ में वेटर के वेटर के साथ में उसका बिहेवियर कैसा था। अगर अच्छा नहीं था तो ये इंसान फ्यूचर में आपकी भी वैल्यू नहीं करेगा। स्ट्रेस अक्सर इंसान की असली वैल्यू बाहर ले आता है। ऑब्जर्व करिए कि आपका पार्टनर चैलेंज को कैसे फेस करता है। जो लोग प्रेशर में भी शांत रहते हैं वो उनकी अच्छी क्वालिटी मानी जाती है। रिश्तों में चैलेंजेस आना बहुत ही नॉर्मल है। ऐसे भी अच्छे पार्टनर के अंदर में अपने इमोशंस को कंट्रोल करने की एबिलिटी होनी ही चाहिए। एक और कीमती साइन है जो हमको अपने पार्टनर का बिहेवियर बता सकता है और वो है उनका अपने गुस्से को कंट्रोल करने का तरीका। क्या गुस्से में आकर के वो तोड़फोड़ करने लगता है? क्या वो गुस्सा दूसरों पे निकालते हैं? क्या आपके पार्टनर में जल्दी ही गुस्सा आ जाता है? वेल, अगर ऐसा है तो आपके पार्टनर को पूरी तरीके से अपने गुस्से को मैनेज करना आता ही नहीं है। ऐसा पार्टनर फ्यूचर में अब्यूसिव तरीके से बिहेव कर सकता है। जलन की भावना और एक साइन है जो आपको ऑब्जर्व करनी चाहिए। यहाँ हम तेज और ओवन का एग्जाम्पल लेते हैं। अपने डेटिंग के शुरुआती दिनों में ओवन तेज को लेकर के बहुत पॉजिटिव था। वो चाहता था कि वो तेज सारा समय उसके साथ में रहे। शुरू शुरू में तो तेज को ओवन का ये बिहेव काफ़ी स्वीट लगा, लेकिन धीरे धीरे मामला कंट्रोल से बाहर होने लगा। ओवन बीच पे उस पर कड़ी नज़र लगता था, जैसे कि वो किससे बातें करती है, क्या बातें करती है। वो तेज को एक मिनट के लिए भी अकेला नहीं छोड़ना चाहता था। अब एक तरीके से बोले तो ओवन तेज की लाइफ को कंट्रोल करने की कोशिश कर रहा था ना। तो तो नॉर्मली कपल्स के बीच में जेलेसी और पॉजिटिवनेस होना बहुत कॉमन बात है, पर ओवन इस मामले में हद से ज़्यादा जेलेस था। एक जेलिस पार्टनर अपनी प्राइवे अपनी प्राइवेसी को शेयर करना कभी पसंद नहीं करेगा। ऐसे में आपको कभी पर्सनल स्पेस नहीं मिल सकता। आपको हर वक्त ऐसा लगेगा कि आपकी लाइफ का रिमोट कंट्रोल किसी और के हाथ में है। तो ऐसे में आपके बाकी रिश्तों पे इसका गलत असर पड़ेगा। तो तो आपको ओवन जैसे लोगों को अपने पार्टनर पे कभी भरोसा नहीं करते हैं। तो फिर क्या करना है, वो आपकी लाइफ को हमेशा कंट्रोल करने की कोशिश करेंगे। इसीलिए जेलिसी की शुरुआती साइन आप जितना जल्दी हो सके उसको समझ लेना चाहिए, इतना ही अच्छा होगा। कैजुअल कन्वर्सेशन के दौरान आपको अपने पार्टनर को सवाल पूछते हुए उनके बिहेवियर को नोटिस करना होगा, एनालाइज करना होगा, उनसे उनके हॉबीज, उनके रिलेशन और बाकी हॉबीज़ के बारे में भी पूछना होगा। तब क्या होगा, लेकिन उन्हें ये पता ना चले कि आप क्या चाहते, क्या सोच रहे हैं, वरना वो ईमानदारी से कभी भी जवाब नहीं देंगे।
और इसी के साथ में हमारी ये समरी के कंक्लूजन पर बता, बात करते हैं कि हमें एग्जैक्टली कहाँ कहाँ पर कैसे ध्यान देना है किन किन चीज़ों पे, ताकि हमें समझ पाए कि हमें क्या बोलना है, क्या डिसीजन लेना है और कोई भी गड़बड़ ना हो। तो चलिए फिर से और एक बार दोहराते हैं कि तो मुद्दा मामला ऐसा है कि सबसे पहले तो हमने सीखा कि हमको बॉडी लैंग्वेज कैसे रीड करनी चाहिए, सामने वाला नर्वस है या कॉन्फिडेंट है उसका हम लोग आसानी से पता लगा सकते हैं। इसके लिए हमको उनके हाथ पैर और अपर बॉडी को ऑब्जर्व करना होगा। इंसान का चेहरा उसकी असलियत बता देता है, इसीलिए आंखों, आईब्रोज और मुंह पर भी हमको फोकस करना होगा। दूसरी चीज़ हमने सीखा कि हम फाइव फीचर्स को यूज़ करके उनकी पर्सनैलिटी एनालाइज कर सकते हैं। लोगों के कपड़े पहने और बात करने का तरीका बता देता है कि वो कितने कॉन्फिडेंट है। लोगों की म्यूजिक की चॉइस, हैबिट्स और इंटरेस्ट उनकी पर्सनालिटी के बारे में काफ़ी कुछ बता सकती है। इंसान के दोस्त कैसे हैं उनसे भी काफ़ी कुछ पता चलता है। तीसरी चीज़ सीखा कि वर्क प्लेस पे लोगों को कैसे एवेल्युएट किया जाए। हम इंटरव्यू के मीडियम के जरिए अपने बॉस को एनालाइज कर सकते हैं। इंटरव्यू के बाद हम पता लगा सकते हैं कि उनको क्या मोटिवेट करता है, हमारे को वर्कर्स हमको कैसे ट्रीट करते हैं, उनके बेसिस पर हम उनको एनालाइज कर सकते हैं। और फाइनली हमने सीखा कि रोमांटिक पार्टनर्स को कैसे एनालाइज करना चाहिए। अब हम डेट के दौरान अपने पार्टनर्स के बिहेवियर को समझ सकते हैं। हम पता लगा सकते हैं कि हमारा पार्टनर स्ट्रेस है या फिर गुस्से में है, जिससे हम अपना असली नेचर समझ पाएंगे और अपने रिलेशंस के फ्यूचर डिसाइड डिसीजन ले पाएंगे। क्योंकि इंसान एक सोशल एनिमल है, वो कभी भी अकेले सर्वाइव नहीं कर पाता, लेकिन कई बार दूसरे को समझना बहुत मुश्किल हो जाता है। गलत फहमी हमारे और हमारे पार्टनर या फिर हमारे को वर्कर के साथ में हमारे रिश्तों में दरार डाल सकती है, लेकिन हम एक खुशहाल और भरपूर ज़िंदगी जी सकते हैं। और इसके लिए हमको सिर्फ लोगों को एनालाइज करके उनको समझना होगा और ये काम हमको बड़े धैर्य के साथ में करना होगा, एकदम से एनालाइज नहीं करना है, राइट। तो इसी के साथ में ये समरी तो यहीं पे कंप्लीट होती है। आपको कैसी लगी ये समरी और आगे कोई भी समरी सुननी होगी तो आप कमेंट बॉक्स में मैसेज कर सकते हैं। Thank you for listening this audio. Thank you so much.